तो दोस्तों ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तीन इंपॉर्टेंट stocks के बारे में और उनसे जुड़ी हुई कुछ बड़ी अपडेट्स हैं, कुछ बड़ी खबरें हैं जो आपके साथ इस वीडियो में मैं साझा करूंगा और उनको अच्छी तरीके से हम यहाँ पर समझने वाले हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक न्यूज़ चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जाके सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिएगा। तो एक वीडियो ऑलरेडी कल के दिन पोस्ट हो चुका है, तो इसको जाके भी आप ज़रूर देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और पहला स्टॉक है यहाँ पर one and only deepak nitrite. Deepak nitrite के रिगार्डिंग अभी कुछ टाइम पहले, आई थिंक एक महीना हो गया दोस्तों, एक फायर इंसिडेंट यहाँ पर हुआ था जिसकी वजह से काफ़ी हमको एक नेगेटिव रिएक्शन देखने को मिला था स्टॉक में। लेकिन कल के दिन यहाँ पर आप देख सकते हैं एक बड़ी खबर आ चुकी है Deepak Nitrite के regarding, updates on fire incidents at Nandesari Gujarat plant. तो यहाँ पर they have finally restarted their operations. तो गुजरात पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड की तरफ से ये अप्रूवल इनको मिल चुका है। जितने भी कंप्लायंस रिलेटेड डॉक्यूमेंट थे सारे सबमिट होने के बाद, यहाँ पर सारी सेटिस्फैक्शन करने के बाद गुजरात जो जो पॉल्यूशन बोर्ड है उन्होंने यहाँ पर इसको अनुमति दे दी है। Entire, uh, plant except affected parts of nitrite section. तो कुछ नाइट्राइट सेक्शन जो है यहाँ पर इनके प्लांट में वो स्टार्ट नहीं हुआ है, लेकिन एंटायर प्लांट मतलब मोस्ट ऑफ द प्लांट यहाँ पर जो है ऑपरेशन उनका स्टार्ट हो चुका है। तो again this is very positive news. हालांकि एक महीने से प्लांट बंद पड़ा है, उसका असर कहीं ना कहीं हमको नंबर्स में देखने को मिल सकता है, लेकिन यहाँ पर प्लांट स्टार्ट हो चुका है तो यहाँ पर वापस रिकवरी होती हुई नजर आएगी। अब यहाँ पर टेक्निकल चार्ट पे बात करें तो देखिए पिछले कुछ टाइम से हमने देखा है कि Deepak Nitrite के स्टॉक में हमको एक गिरावट देखने को मिल रही है, एक डाउनवर्ड चैनल को ये स्टॉक फॉलो कर रहा है, ट्रेंड जो है इसका डाउनवर्ड है और यहाँ पर हो सकता है डाउनवर्ड अभी रहे, या तो कंसोलिडेट करेगा या फिर हो सकता है थोड़ा डाउनवर्ड हमको देखने को मिले। लेकिन जैसे हमने बात करी दोस्तों पहले भी करी है, Deepak Nitrite अगर आपके portfolio में नहीं है तो एक बहुत बढ़िया मौका है Deepak Nitrite को एक्यूमुलेट करने का। एक बहुत अच्छे सपोर्ट जोन पे ये स्टॉक आ चुका है, तो यहाँ पर आप SIP अपनी कर सकते हैं। यहाँ पर लमसम अभी मत लगाइएगा, लेकिन हाँ यहाँ पर आप अपनी SIP, मान लीजिए आज आपको 10 स्टॉक खरीदने हैं, Deepak Nitrite के, तो आप यहाँ पर करीब करीब 4 से 5 स्टॉक आज के दिन भी खरीद सकते हैं। लेकिन अगर लमसम लगाना है तो मुझे लगता है लमसम का जो लेवल है वो है यहाँ पर 1400 से 1500 के बीच में। ये जो लेवल है बहुत बढ़िया लेवल है, यहाँ पर मुझे लगता है आएगा नहीं, अगर आ गया तो मैं खुद यहाँ पर लमसम लगाने वाला हूँ Deepak Nitrite में, क्योंकि केमिकल क्षेत्र में Deepak Nitrite जैसी कंपनी काफ़ी अच्छा करती हुई नजर आएगी। ऑलरेडी इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स में, फिनॉल में तो ऑलरेडी क्रिएट कर ही, कर ही चुकी है, लेकिन आगे फिनॉल के जो डाउनस्ट्रीम डेरिवेटिव्स हैं, सॉल्वेंट्स हैं, उनमें भी ये इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन क्रिएट करने वाले हैं। इनकी एनुअल रिपोर्ट दोस्तों ऑलरेडी आ चुकी है, आप इनकी एनुअल रिपोर्ट पढ़िएगा, आपको बहुत शानदार मजा आएगा। मैंने अभी थोड़ा बहुत पढ़ा है, मैं पढ़ रहा हूँ। एनुअल रिपोर्ट में इन्होंने ऑलरेडी यहाँ पर काफ़ी चीज़ें मेंशन कर दी है। 1500 करोड़ का केपेक्स आने वाला है अगले 2 साल में। एग्जीक्यूशन कैपेबिलिटीज़ हम सभी को पता है Deepak Nitrite की बहुत ज़बरदस्त है। और केमिकल सेक्टर जो है अभी देखिए थोड़ा सा आपको शांत देखने को मिलेगा, क्योंकि ऑलरेडी 2020 के बाद हमने देखा है कि एक गजब का multibagger रिटर्न हमको पूरे सेक्टर में देखने को मिला है। तो ऐसा तो है नहीं कि हमेशा सेक्टर भागता रहेगा, थोड़ा सा सेक्टर अब आराम कर रहा है दोस्तों, हो सकता है थोड़ा और आराम करे, लेकिन फिर से एक बार फ्रेश रनअप हमको यहाँ पर होता हुआ देखने को मिलेगा। तो deepak nitrite में करंट मार्केट प्राइस पे ये बाय है और नीचे आता है तो इसको आप बाय ऑन डिप्स कर सकते हैं। और एक और बड़ी अपडेट मैं आपको देना चाहूँगा केमिकल सेक्टर के रिगार्डिंग, तो आप देख सकते हैं 18 जून की अपडेट है, India's chemical industry to attract rupees eight lakh crore by 2025। तो यहाँ पर केमिकल सेक्टर जो जो इंडस्ट्री है वो देखिए करीब 8 लाख करोड़ यहाँ पर अट्रैक्ट कर सकते हैं बाय 2025। और किन्होंने कहा है, सुशांता कुमार पुरोहित जो जॉइंट सेक्रेटरी है department of chemical and petrochemicals के, said the sector is growing at a rate of 9.3% per annum. यहाँ पर काफ़ी सारे ट्रिगर्स हैं। चाइना प्लस वन एक बहुत बड़ा दोस्तों यहाँ पर ट्रिगर है जिसको आप हम, हम अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते। चाइना की जो हालत है, ग्लोबल जो बड़े जो दिग्गज हैं, जो जायंट्स हैं, वो ऑल्टरनेट सप्लायर यहाँ पर ढूंढ रहे हैं और इंडिया अभी सबसे अच्छी स्टेबल इकोनॉमी नजर आ रही है। तो एक चाइना प्लस वन की जो ट्रिगर है बहुत बड़ी ट्रिगर है। पीएलआई स्कीम का एक गवर्नमेंट की तरफ से एक बहुत बड़ा इनिशिएटिव है जिसको यहाँ पर बेसिकली जो हमारे डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर्स हैं उनको काफ़ी फ़ायदा यहाँ पर मिलने वाला है आगे आने वाले समय में। और यहाँ पर इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन क्रिएट कर रहे हैं, साथ ही साथ एक्सपोर्ट अपॉर्चुनिटीज़ भी यहाँ पर बहुत ज़बरदस्त हमको क्रिएट होती हुई देखने को मिलेगी। एंड deepak nitrite अभी अट्रैक्टिवली वैल्यूड है, तेईस चौबीस के पी पे हमको देखने को मिल रहा है। और यहाँ पर काफ़ी सारे ऐसे ट्रिगर्स हैं जो कि यहाँ पर री रेटिंग करते हुए देखने, री रेटिंग का कैंडिडेट deepak nitrite बनता हुआ नजर आ सकता है। बिल्कुल डेट फ्री कंपनी है, R O C R O E बहुत शानदार है, काफ़ी शानदार कंपनी है, हर पैमाने पे यहाँ पर काफ़ी अच्छी कंपनी देखने को मिलती है। तो ये हो गया पहला स्टॉक। दूसरा स्टॉक है दोस्तों यहाँ पर one and only C D S L, central depository services limited, एकमात्र लिस्टेड डिपॉजिटरी है, काफ़ी अच्छी कंपनी है। लंबा अगर हम नज़रिया रखें तो ये कंपनी काफ़ी अच्छा करती हुई नजर आएगी, लेकिन मुझे लगता है शॉर्ट टर्म में थोड़ा सा प्रेशर में रहेगा ये स्टॉक, हो सकता है ये थोड़ा और करेक्ट यहाँ से हो जाए। तो अगर आपका लंबे समय का नज़रिया है, 5 साल का एटलीस्ट यहाँ पर आपका नज़रिया है, तो आप इसको एक्यूमुलेट करते रहिए, इस लेवल पर भी आप इसको एक्यूमुलेट कर सकते हैं। लेकिन अगर आपका 1-2 साल का भी नज़रिया है तो मुझे लगता है यहाँ पर थोड़ा सा आपको सावधान रहना चाहिए। जैसे कि मैं आपको पहले से बता रहा हूँ और मैंने ये कहा है कि सिक्लिकल थोड़ा सा यहाँ पर बिजनेस है CDSL का, क्योंकि जब मार्केट अच्छा करेगा तो आपको आईपीओज आते हुए देखने को मिलेंगे, यहाँ पर नए जो यूजर्स हैं आते हुए देखने को मिलेंगे, रिटेल निवेशकों की यहाँ पर एक हमको बाढ़ आती हुई देखने को मिलेगी। लेकिन जब मार्केट करेक्ट होता है तो ये सारी चीज़ें शांत हो जाती है और CDSL का जो ट्रांजिशन कॉस्ट है, काफ़ी सारे जो कॉस्ट हैं, जो मार्केट लिंक्ड कॉस्ट है, वो काफ़ी कम होती हुई हमको देखने को मिलती है। तो यहाँ पर ये स्टॉक अगर आता है तो मेरे को लगता है ये 900 तक भी आ सकता है। लेट्स सी ये कहाँ तक आएगा कहाँ तक नहीं आएगा, लेकिन यहाँ पर मुझे लगता है कि अगर आपका लॉन्ग टर्म का नजरिया है 5 साल का एटलीस्ट, तो आप यहाँ पर SIP करना शुरू कर सकते हैं। अब यहाँ पर एक बड़ी खबर है जो मैं आपको देना चाहूँगा, वो है डीमैट अकाउंट से जुड़ी हुई। तो आप देख पा रहे हो दोस्तों जून 2022 का डेटा आ चुका है और अगेन डीमैट अकाउंट्स की जो संख्या है लगातार हमको कम होती हुई देखने को मिल रही है, क्योंकि मार्केट अभी करेक्शन फेज में है। यहाँ पर जो एक्टिव अकाउंट्स थे वो अभी इनएक्टिव होते हुए नजर आ रहे हैं। आईपीओस बिल्कुल भी बहुत ही कम आईपीओस आ रहे हैं, तो आईपीओस से जो इनके कॉस्ट यहाँ पर जनरेट होती है, जो, जो आई जो यहाँ पर ये चार्जेस यहाँ पर फीस जो लेते हैं वो कम हो रही है। काफ़ी सारे यहाँ पर कॉस्ट जो है हिट होते हुए नजर आएंगे CDSL के। तो इसकी वजह से आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर CDSL के स्टॉक में भी हमको करेक्शन देखने को मिल रही है और डीमैट अकाउंट की संख्या कम होगी तो एज ए डिपॉजिटरी यहाँ पर सबसे बड़ा इंपैक्ट CDSL के स्टॉक में ही हमको आता हुआ देखने को मिलेगा और इसीलिए ये स्टॉक भी करेक्ट हो रहा है। लेकिन जैसे मैंने बात करी, अगर आपका लॉन्ग टर्म का नजरिया है तो आप इसमें थोड़ा बहुत SIP कर सकते हैं। आज आपको 10 स्टॉक खरीदने हैं तो 2 स्टॉक आप अभी यहाँ पर खरीद सकते हैं। फिर ये अगर और करेक्ट होता है तो आप इसको और खरीद सकते हैं, 900 के लेवल के आसपास 4 स्टॉक और खरीद सकते हैं। ऐसे करके आप अपनी स्ट्रेटेजी यहाँ पर डेवलप कर सकते हैं। और बात करते हैं, देखिए CDSL हो सकता है यहाँ पर करेक्ट हो जाए, लेकिन ये भी हो सकता है कि यहाँ से ही कंसोलिडेशन में चला जाए। यहाँ पर देखिए ऊपर जाने के चांसेस बहुत कम है, या तो हो सकता है कि एक स्टॉक कंसोलिडेशन में चला जाए या हो सकता है ये स्टॉक में प्राइस करेक्शन हो जाए। तो अगर ये दोनों चीज़ होती है, कंसोलिडेशन होता है, प्राइस करेक्शन होती है, तो यहाँ पर वैल्यूएशन भी फिर काफ़ी अट्रैक्टिव हो जाएंगे, तो वहाँ पर रिस्क रिवॉर्ड रेशो फिर फेवरेबल होता हुआ नजर आएगा CDSL में। तो आप यहाँ पर अपनी स्ट्रेटेजी उस हिसाब से डिस्कस, अ, जो है यहाँ पर डेवलप कर सकते हैं। तो आई होप यहाँ तक आपको सारी चीज़ समझ आ गई। तो थर्ड स्टॉक है दोस्तों यहाँ पर one and only LTTS। देखिए LTTS जो है एक E R N D space से जुड़ी हुई कंपनी है और core E R N D company है और काफ़ी अच्छी कंपनी है। इसके बारे में हमने कई बार लगातार चर्चा करी है, पूरा डिटेल एनालिसिस हमने यहाँ पर इसका ऑलरेडी किया हुआ है। और LTTS के स्टॉक में हमको काफ़ी गिरावट देखने को मिली है क्योंकि जो E R N D spending है वो थोड़ी सी डिस्क्रिशनरी स्पेंडिंग हो जाती है और यूरोप और अमेरिका में रिसेशनरी एनवायरनमेंट के बाद थोड़ा सा यहाँ पर हिट होता हुआ नजर आया है। एफ I S की एग्जिट के बाद थोड़ा सा पूरा सेक्टर हिट हुआ है, साथ ही साथ जो है प्रॉफिट बुकिंग हमको इस सेक्टर में देखने को मिली है। लेकिन अब ये जो सेक्टर है अट्रैक्टिव होता जा रहा है और यहाँ पर एक गजब के डिमांड जोन पे ये स्टॉक खड़ा है और आज के दिन आप देखेंगे थोड़ा सा स्टॉक हमको पॉजिटिवली रिएक्ट करता हुआ देखने को मिल रहा है। वो क्यों है उसके पीछे रीजन मैं आपको बताना चाहूँगा। देखिए कल के दिन हमको पता है कि एच सी एल के नंबर आए, एच सी एल के क्वार्टर वन के नंबर आए और यहाँ पर जो इनका ई आर एन डी सेगमेंट है आप देखिए कितनी अच्छी तरीके से ग्रो हुआ है। 15.3% था पिछले साल, अब की बार 16.6% से ग्रो हुआ है। तो मतलब अच्छी खासी ग्रोथ ईयर ऑन ईयर भी है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी है। तो E R N D segment grow हुआ है, इसका मतलब यहाँ पर ये पूरा जो है स्पेस अच्छा कर रहा है और ई आर एन डी स्पेस में एच सी एल का भी एक बहुत बड़ा, अ, ये बहुत बड़ा सेगमेंट है ई आर एन डी। हालांकि ओवरऑल इनके जो portfolio उसके हिसाब से नहीं है, लेकिन हाँ ई आर एन डी अगर मैं सेगमेंट को इनका अलग कर दूं तो एच सी एल यहाँ पर एक बहुत बड़ा E R N D player भी है। अब इसी की वजह से हो सकता है आज हमको अच्छा यहाँ पर तेजी देखने को मिल रही हो LTTS में।
और आज आप देखेंगे तो पॉजिटिव हमको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। और दूसरी यहाँ पर बात करें आपको अभी क्या करना है, तो मेरे ख्याल से दोस्तों यहाँ पर अगर आपका लॉन्ग टर्म का नजरिया है तो अपनी SIP को डिप्लॉय कीजिए LTTS में। काफ़ी नीश बिजनेस है ER&D, और मुझे लगता है लॉन्ग टर्म ये अगले आने वाले 10 साल की कहानी है ER&D। Short term मत देखिए, लंबा समय सोचिए। ER&D, engineering research and development, काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर होती हुई नजर आएगी। मैन्युफैक्चरिंग हब यहाँ पर इंडिया बनता हुआ नजर आएगा, तो एक indirect play ER&D companies यहाँ पर हो सकती है। इलेक्ट्रिक व्हीकल एक बहुत बड़ा थीम यहाँ पर होगा और इलेक्ट्रिक व्हीकल के लिए जो इंफ्रास्ट्रक्चर होगा, जो इंजीनियरिंग रिसर्च एंड डेवलपमेंट होगा, उसके कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पर बड़ा कॉन्ट्रैक्ट LTTS के पास ऑलरेडी पड़ा हुआ है। तो यहाँ पर SIP करना शुरू कीजिए, हो सकता है ये स्टॉक और करेक्ट हो जाए, 2500 तक भी आपको आता हुआ देखने को मिल सकता है इन वर्स्ट केस। तो 2500 पे यहाँ पर लमसम लगाया जा सकता है एज पर, uh, माई एनालिसिस। अब यहाँ पर एक और बड़ी खबर मैं आपको देना चाहूँगा। देखिए अभी कल ही की आई थिंक न्यूज़ है, BMW ने दोस्तों यहाँ पर एक सब्सक्रिप्शन मॉडल शुरू किया है, अ, जहाँ पर ये, अ, हीटेड सीट का जो है सब्सक्रिप्शन मॉडल देने वाले हैं। ठीक है, अब ये जो सब्सक्रिप्शन मॉडल होगा ये कैसे काम करेगा? ये काम करेगा कनेक्टेड ड्राइव सर्विसेज के थ्रू। कनेक्टेड ड्राइव मतलब कि यहाँ पर जो कनेक्टेड, अ, जो इकोसिस्टम है उसके थ्रू काम करेगा। और कनेक्टेड इकोसिस्टम जो बनाता है वो बनाता है ER&D company, जैसे कि टाटा एलेक्सी हो गया या फिर LTTS हो गया, तो ये कंपनीज बनाती है। तो यहाँ पर ये सब्सक्रिप्शन मॉडल चालू होगा तो अगेन आप समझ सकते हैं कि जो पूरा ये टोटल एड्रेसेबल मार्केट है वो कितना बड़ा यहाँ पर होता हुआ नजर आएगा। ईवी में भी कई सारी चीज़ें अभी हमको आती हुई देखने को मिलेगी और ईवी थीम को आपको प्ले करना है तो मेरे को लगता है आपको सॉफ्टवेयर कंपनीज के थ्रू प्ले करना चाहिए। टाटा एलेक्सी अभी काफ़ी महंगी है, लेकिन मेरे को लगता है LTTS यहाँ पर काफ़ी अच्छा यहाँ पर एक, अ, प्लेयर, अ, जो है यहाँ पर बनता हुआ नजर आएगा आगे आने वाले दशक में। और कनेक्टेड ड्राइव की मैं बात कर रहा हूँ तो मैं आपको दिखाना चाहूँगा, देखिए LTTS कनेक्टेड कार के लिए ऑलरेडी काफ़ी सारी जो है, अ, सर्विसेज प्रोवाइड करा रहा है, जैसे कि security, use cases for vehicle to vehicle, companion application, integration with cloud and development, enhancement of existing infrastructure. तो यहाँ पर जो केस है यानी कि connected autonomous shared electric mobility, तो इसके तहत पूरी सर्विसेज यहाँ पर प्रोवाइड करा रहा है। इसकी एक्सपर्टीज है, एरिया ऑफ एक्सपर्टीज है ये। तो अगेन एक बहुत बड़ा यहाँ पर मार्केट हो जाता है। अभी हालांकि इसका रेवेन्यू कंट्रीब्यूशन काफ़ी कम होगा, लेकिन आगे आने वाले समय में जैसे जैसे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट होगा, काफ़ी सारी चीज़ें होंगी, तो एक बहुत बड़ा इकोसिस्टम बनता हुआ नजर आएगा। मैन्युफैक्चरिंग इकोसिस्टम बड़ा होगा और काफ़ी सारे जैसे फार्मा इंडस्ट्री की बात करें, हम यहाँ पर प्लांट एंड मशीनरी की बात करते हैं, यहाँ पर हम, अ, फ-, अ, अ, बात करें मेडिकल डिवाइसेस की, इक्विपमेंट्स की, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर LTTS services already provide करा रहा है और एक एक्सपर्टीज़ है। और globally ER&D space में बात करें तो यहाँ पर ऑलरेडी एक बड़ा प्लेयर है। तो I hope LTTS आपको यहाँ पर, अगर आपका लंबे समय का नजरिया है, आपको यहाँ पर समझ में आता है बिजनेस मॉडल, तो आप यहाँ पर बाय कर सकते हैं। नीचे गिरता है तो आप इसको बाय ऑन डिप्स यहाँ पर कर सकते हैं। तो आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और न्यू चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब आप कर लीजिए। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.